हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu Gk Centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए लेकर आया हूं Jharkhand gk practice set, जिसमें हम लोग झारखंड का इतिहास पढ़ेंगे। झारखंड का इतिहास का एक वीडियो मैंने डाल दिया है, जिसमें 105 सवाल मैंने कराया था, यहाँ तक कराया था 105 सवाल। आज मैं 106 नंबर से कराऊंगा, लगभग 100 सवाल आज भी कराने जा रहा हूँ। ये झारखंड इतिहास का पार्ट 2 वाला वीडियो है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आप देखिए स्क्रीन पर, ये आपका Jharkhand gk practice set है, बहुत ही अच्छी बुक है ये प्रभात पब्लिकेशन का। चलिए पहला सवाल है कि खड़गडीहा राज्य से है कि हजारीबाग और गया के बीच 15वीं सदी में किस राज्य की स्थापना हुई थी? तो देखिए हजारीबाग और गया के बीच 15वीं सदी में खड़गडीहा राज्य की स्थापना हुई थी। किसकी? खड़गडीहा राज्य की। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है, थोड़ा सा बारिश का मौसम है तो गरज मलक का आवाज़ आएगा तो उसमें थोड़ा सा आप लोग मैनेज कीजिएगा। नेक्स्ट सवाल है कि खड़गडीहा राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो देखिए खड़गडीहा राज्य का संस्थापक माना जाता है हंसदेव को, हंसराज देव को, ठीक है। अगला है पंचेत राज किस क्षेत्र में स्थापित था? पंचेत राज से सवाल है, पंचेत राज्य किस दे-, किस क्षेत्र में स्थापित था? तो पंचेत राज्य था आपका मानभूम में स्थापित। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस राजा का संबंध पंचेत राज से था? निम्न में से किस राजा का संबंध पंचेत राज से था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा अनित लाल, अनित लाल। चलिए अगला सवाल है, पंचेत राज्य का राज्य चिन्ह इनमें से क्या था? तो पंचेत राज्य का राज्य चिन्ह था कपिला गाय की पूंछ। क्या था? कपिला गाय की पूंछ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है सिंह वंश से आने वाले सवाल। सवाल है निम्न में से किस स्थान पर सिंह वंश का प्रभुत्व था? तो देखिए सिंह वंश का जो प्रभुत्व था वो था आपका ऑप्शन बी सिंहभूम में। चलिए निम्न में से किसने सिंहभूम को पोड़हाट के सिंह राजाओं की भूमि कहा था? तो ये हो जाएगा option B W W Hunter. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है Singhbhum Seraikela Kharsawan through the ages पुस्तक के लेखक कौन है? Singhbhum Seraikela Kharsawan through the ages पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी टिकैत नृपेंद्र नारायण सिंह। चलिए आगे बढ़ते हैं। पोड़हाट राज्य के संस्थापक कौन थे? पोड़हाट राज्य के संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन सी दर्प नारायण सिंह हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सवाल है कि किस सिंह वंश शासक ने पोरा देवी को अपने राज्य की अधिष्ठात्री देवी के रूप में स्थापित किया था? पोरा देवी को किस सिंह वंश शासक ने पोरा देवी को अपने राज्य की अधिष्ठात्री देवी के रूप में स्थापित किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, मैं आपको दिखा रहा हूं आंसर, ऑप्शन है काशीनाथ सिंह, काशीराम सिंह, अच्युत सिंह, दर्पनारायण सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अच्युत सिंह। चलिए नेक्स्ट है, किस सिंह वंशीय शासक के अत्याचार के फलस्वरूप भुइया विद्रोह शुरू हुआ था? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा जगन्नाथ सिंह, ऑप्शन डी जगन्नाथ सिंह। चलिए निम्न में से किस राजवंश को नरबलि प्रथा का समर्थक माना जाता था? तो देखिए नरबलि प्रथा का समर्थक माना जाता है आपका ऑप्शन बी ढालवंश को। किसके अनुसार ढालवंश की स्थापना ब्राह्मण ब्राह्मण कन्या से उत्पन्न बालक द्वारा की गई थी? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हंटर के द्वारा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है मध्यकालीन इतिहास। मध्यकालीन इतिहास में पहला सवाल है कि इल्तुतमिश, मध्यकालीन इतिहास झारखंड, इसमें दिल्ली सल्तनत के बारे में सवाल है कि इल्तुतमिश एवं बलबन के शासनकाल में छोटा नागपुर खास क्षेत्र का शासक कौन था? देखिए इल्तुतमिश एवं बलबन के शासनकाल में छोटा नागपुर खास क्षेत्र का शासक कौन था? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हरिकर्ण। चलिए आगे बढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति ने 1310 ईस्वी में छोटा नागपुर पर आक्रमण कर टैक्स वसूली की थी, ठीक है ना, यानी यहाँ पर कर वसूली की थी। तो किसने किया था? देखिए सवाल समझिए कि अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति डैश ने 1310 ईस्वी में छोटा नागपुर पर आक्रमण कर कर वसूली की थी, यानी टैक्स वसूली की थी, कौन होगा इसमें? देखिए इसमें राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी छज्जू मलिक ने। चलिए नेक्स्ट है, किस वंश ने संथाल सरदारों को हराकर बीघा के किले पर अधिकार किया था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ऑप्शन डी हो जाएगा तुगलक, तुगलक वंश ने। निम्न में से किसने सतगांव को राजधानी बनाया था? सतगांव को, तो ऑप्शन बी हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक ने। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सूर्यवंश की स्थापना गंग वंश के मंत्री डैश ने की थी, किसने की थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा कपिलेंद्र ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोराम्बे में किन दो राजवंशों के बीच भीषण युद्ध हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन पहले मैं आपको देता हूं, हाँ ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी रक्सेल नागवंश।
रक्सेल वंश और नागवंश के बीच। चलिए, निम्न में से किसे झारखंड का हल्दी घाटी कहा जाता है? झारखंड का हल्दी घाटी। देखिए, झारखंड का हल्दी घाटी कहा जाता है आपका ऑप्शन ए कोराम्बे को। चैतन्य चरितामृत के रचनाकार कौन थे? तो चैतन्य चरितामृत के रचनाकार थे कृष्णदास। चलिए, किसका उल्लेख चैतन्य चरितामृत में मिलता है? तो चैतन्य चरितामृत में मिलता है आपका हो जाएगा ऑप्शन ए कोराम्बे, कोराम्बे का उल्लेख। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब झारखंड में मुगल वंश को पढ़ेंगे। मुगल वंश के समय पलामू में किसका शासन था? देखिए, मुगल वंश के समय पलामू में रक्सेल वंश का शासन था। The Nagvanshi and the Cheros किसकी पुस्तक है? The Nagvanshi and the Cheros जो है ये पुस्तक है आपका, ये हो जाएगा ऑप्शन बी, बी वीरोत्तम की। बी वीरोत्तम ने चेरो वंश का संस्थापक किसे माना है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भगवत राय को। शेरशाह ने किसे पराजित कर राजमहल क्षेत्र पर अधिकार किया था? तो राजमहल क्षेत्र पर अधिकार करने वाला जो जो किया था, किसे पराजित किया था? तो पराजित किया था हुमायूं को। चलिए आगे बढ़ते हैं। चेरो वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? देखिए, चेरो वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा था आपका मेदिनी राय। टकोराई की लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो देखिए, टकोराई की लड़ाई हुई थी आपका अब्दुल रहीम खान ए खाना जुनैद कर्रानी के बीच। अब्दुल रहीम खाना ए खाना और जुनैद कर्रानी के बीच, ठीक है। मुगल आक्रमण के समय नागवंश का शासक कौन था? तो चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं। मुगल आक्रमण के समय नागवंश का शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए मधुकर शाह। चलिए, कौन मुगल अधीनता स्वीकार कर मान सिंह के अंगरक्षक दल में शामिल हो गया था? तो ऑप्शन बी रंजीत सिंह हो जाएगा। चलिए भाइयों, अगला देखते हैं। चेरो राज्य पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए अकबर ने किसके नेतृत्व में सेना भेजी थी? तो ऑप्शन सी हो जाएगा मान सिंह के नेतृत्व में। मान सिंह ने कहाँ एक किले का निर्माण करवाया था? तो ऑप्शन ए रोहतासगढ़। अकबर ने किसके नेतृत्व में तेलियागढ़ पर अधिकार किया था? तो ऑप्शन बी टोडरमल के नेतृत्व में। शंख नदी में पाए जाने वाले हीरे ने किस राजवंश का ध्यान झारखंड की ओर खींचा था? तो ऑप्शन डी मुगल वंश।
अकबर की मृत्यु के बाद किसने मुगलों की अधीनता को मानने से इनकार कर दिया था? तो ऑप्शन ए दुर्जन साल। शंख नदी में पाए जाने वाले हीरों का विवरण किस मुगल शासक की आत्मकथा में किया गया था? तो ऑप्शन डी जहांगीर। किस मुगल बादशाह शासक ने दुर्जन साल को शाह की उपाधि दी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जहांगीर। दुर्जन साल ने कितना वार्षिक कर देना स्वीकार किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए छह हजार वार्षिक कर। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस चेरो राजा ने सड़क ए आजम पर मुगल काफिलों को लूटा था? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी शाहबल राय ने। शाहजहां ने विद्रोह कर कब राजमहल क्षेत्र पर अधिकार किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी सोलह सौ बाईस ईस्वी। शाहजहां ने किस चेरो राजा को एक हजारी मनसब प्रदान किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रताप राय। औरंगजेब ने किसे पलामू का फौजदार नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मनकली खां को। किस चेरो शासक का शासनकाल कृषि के लिए स्वर्ण युग था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा मेदिनी राय। मेदिनी राय के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना था? तो ऑप्शन सी रुद्र राय। किस शासक ने चुटिया का राम मंदिर बनवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी रघुनाथ सिंह। किस किले में प्रसिद्ध नागपुरी दरवाजा स्थित है? तो पलामू किले में। मुगलों ने कहाँ एक शाही टकसाल स्थापित की थी? को हटाते हैं। चलिए ऑप्शन बी राजमहल। चलिए कुंडा राज्य की स्थापना किसने की थी? कुंडा राज्य की स्थापना किया था आपका राम सिंह ने। किस शासक ने रामगढ़ राज्य की राजधानी बादाम से रामगढ़ स्थानांतरित कर दी थी? तो ऑप्शन बी दलेल सिंह। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। चलिए किस मुगल सेनापति द्वारा सोलह सौ इकतालीस ईस्वी में पलामू पर आक्रमण किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए शाइस्ता खान ने। चलिए अब झारखंड के आधुनिक इतिहास को देखेंगे। निम्न में से किस शासक ने मुगलों को कर देना बंद कर दिया था?
तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ये यदुनाथ शाह ने। सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में अलीवर्दी खां ने कहाँ आक्रमण किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सत्रह। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस नागवंशी शासक के शासनकाल में मराठों का प्रथम आक्रमण झारखंड पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी उदय शाह। चलिए, किस नागवंशी शासक के शासनकाल में अंग्रेजों का झारखंड में पहली बार प्रवेश हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए दर्पनाथ सिंह। चलिए, हिदायत अली खान ने किस शहर को अपनी राजधानी बनाया था? चलिए, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हुसैनाबाद को। 1748 से 1750 ईस्वी में मराठों ने राजमहल क्षेत्र में लूटपाट की थी, उसका नेतृत्व कौन कर रहा था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मीर हबीब। किस नागवंशी शासक ने मराठों के मराठों के आतंक से मुक्ति के लिए अंग्रेजों से सहयोग लिया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दीपनाथ शाह ने। बंगाल के नायब नवाब ने राजमहल की किलेबंदी कब करवाई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सत्रह सौ बारह ईस्वी में। चलिए आगे देखते हैं। छह राज्य की राजधानी कहाँ थी? छह राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बीघा। सोलह सौ बीस ईस्वी ने किसने स्वतंत्र सरायकेला राज्य की स्थापना की थी? तो इसका हो जाएगा option B Vikram Singh. Jharkhand East India Company में देखते हैं, झारखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन, ये टॉपिक है। झारखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का पदार्पण सन डैश में हुआ था, कब आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं। कंपनी ने किसके नेतृत्व में सेना को सिंहभूम पर आक्रमण के लिए भेजा था? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए फर्ग्यूसन ने। कंपनी ने जगन्नाथ ढाल को अपदस्थ कर किसे शासक नियुक्त किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी नीमू ढाल को। अंग्रेज अधिकारी फोर्बिस एवं पोढ़ाट के राजा के मध्य संधि कब हुई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी सत्रह सौ तिहत्तर में। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में कंपनी ने छोटा नागपुर, खास पलामू तथा रामगढ़ को एकत्रित करके जिला बनाकर उसकी व्यवस्था का भार किसे सौंपा? तो इसका रास इसका आंसर है आपका ऑप्शन ए जेकब ने, जेकब को सौंपा।
कंपनी ने कब सरायकेला को राजस्व राज्य घोषित कर दिया? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। किसने सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में मीर कासिम को पराजित कर अंतिम रूप से राजमहल क्षेत्र पर अंग्रेजों का अधिकार स्थापित करा दिया? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, मेजर एडम्स। एक जरा रुकिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। मुगल बादशाह शाह आलम ने लाख डैश लाख वार्षिक में अंग्रेजों को बिहार, बंगाल एवं उड़ीसा की दीवानी दे दी थी। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, छब्बीस लाख वार्षिक में। झारखंड के प्रमुख विद्रोह एवं आंदोलन को देखेंगे। सबसे पहले तमाड़ विद्रोह है। तमाड़ विद्रोह किस जनजाति से संबंधित था? तो तमाड़ विद्रोह संबंधित था आपका ऑप्शन सी, उरांव जनजाति से। तमाड़ विद्रोह कब शुरू हुआ था? तो तमाड़ विद्रोह शुरू हुआ था सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। चलिए उसके बाद देखेंगे चेरो विद्रोह। सन अठारह सौ अस्सी ईस्वी में, सॉरी, सन अठारह सौ ईस्वी में चेरो विद्रोह किसके विरुद्ध शुरू हुआ था? तो चेरो विद्रोह शुरू हुआ था आपका राजा के विरुद्ध। चलिए, कंपनी ने किसे अपदस्थ करके गोपाल राय को राजा बनाया था? देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो कंपनी ने किसे अपदस्थ करके गोपाल राय को राजा बनाया था? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, जयनाथ सिंह को। निम्न में से किसके नेतृत्व में चेरो विद्रोह शुरू हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, भूषण सिंह। चलिए, हो विद्रोह के बारे में पढ़ेंगे। सन अठारह सौ इक्कीस बाईस में डैश क्षेत्र के हो लोगों ने सिंहभूम के राजा के विरुद्ध विद्रोह किया था, तो इसमें क्या होगा? तो ऑप्शन सी, छोटा नागपुर क्षेत्र के हो लोगों ने। हो विद्रोह के समय कंपनी सेना की समान डैश, सॉरी, हो विद्रोह के समय कंपनी सेना की कमान किसके पास थी? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, रफसेज के पास। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है कोल विद्रोह। कोल विद्रोह, चलिए कोल विद्रोह किसके विरुद्ध प्रारंभ हुआ था? तो कोल विद्रोह प्रारंभ हुआ था आपका ऑप्शन डी, ए और बी दोनों हो जाएगा, दिकू और जमींदार के विरुद्ध। कोल विद्रोह कोल एवं डैश जनजाति का संयुक्त विद्रोह था।
तो इसका हो जाएगा आपका मुंडा जनजाति का। अगला सवाल है, कोल विद्रोह का नेतृत्व निम्न में से कौन नहीं कर रहा था? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, जतरा भगत। कोल विद्रोह को दबाने के लिए किसके नेतृत्व में सेना गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कैप्टन विल्किंसन के नेतृत्व में। कोल विद्रोह के परिणाम स्वरूप कंपनी ने निम्न में से कौन सा कानून बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रेगुलेशन थर्टीन। कोल विद्रोह के बाद उस क्षेत्र को एक नया प्रशासनिक क्षेत्र घोषित किया गया। उसका प्रथम गवर्नर किसे नियुक्त किया गया था? तो उसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, विल्किंसन को। कोल विद्रोह कब हुआ था? तो कोल विद्रोह हुआ था आपका ऑप्शन बी, अठारह सौ इकतीस बत्तीस ईस्वी में। भूमिज विद्रोह कब हुआ था? सॉरी, भूमिज विद्रोह को अंग्रेजों ने क्या कहा था? तो भूमिज विद्रोह को अंग्रेजों ने कहा था कि गंगा नारायण का हंगामा है ये। भूमिज विद्रोह का नेतृत्व कहाँ के राजा ने किया था? तो ये होगा आपका ऑप्शन डी, बड़ा भूम के राजा ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है, विद्रोह के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग। भूमिज विद्रोह किसका संयुक्त विद्रोह था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, यानी जनजाति जमींदारों और जनजाति लोगों का। कंपनी ने किसे भूमिज विद्रोह को दबाने के लिए भेजा था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, टीमर को। भूमिज विद्रोह में कहाँ के राजा ने अंग्रेजों की सहायता की थी? तो ऑप्शन सी, खरसावां के राजा ने। भूमिज विद्रोह के परिणाम स्वरूप किस नए जिले का गठन हुआ था? तो ऑप्शन सी, मानभूम का। अब है संथाल विद्रोह। झारखंड के किस क्षेत्र को दामिन ए को कहा गया था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा संथाल परगना। संथाल समुदाय बंधुआ मजदूर को क्या कहते हैं? तो संथाल समुदाय बंधुआ मजदूर को कहते हैं ऑप्शन सी, कमियां। चलिए, सिद्धू कानू के नेतृत्व में कौन सा विद्रोह प्रारंभ हुआ था? तो सिद्धू कानू के नेतृत्व में जो विद्रोह प्रारंभ हुआ था वो था आपका ऑप्शन बी, संथाल विद्रोह। निम्न में से किस विद्रोह का नारा था करो या मरो, अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो? तो ऑप्शन हो जाएगा सी, संथाल।
चलिए, सिद्धू एवं कान्हू को कहाँ फांसी दी गई थी? तो सिद्धू एवं कान्हू को फांसी जो दी गई थी वो दी गई थी आपका दिल्ली में, नहीं दिल्ली नहीं, दिल्ली नहीं होगा, सॉरी, ये हो जाएगा आपका बरहेट में। कहाँ? बरहेट में। संथाल विद्रोह के परिणाम स्वरूप कब विधिवत संथाल परगना जिले की स्थापना हुई? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीस नवंबर अठारह सौ छप्पन ईस्वी को। चलिए, अभी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। संथाल परगना का प्रथम जिलाधीश किसे नियुक्त किया गया था? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विलियम केबिन को। प्रतिवर्ष हुल अथवा संथाल विप्लव दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन डी, तीस जून को। चलिए सरदारी आंदोलन को पढ़ते हैं। झारखंड क्षेत्र में सन अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ इक्यासी ईस्वी के मध्य चला आंदोलन किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपका ऑप्शन सी, सरदारी आंदोलन के नाम से। किसने अपनी पुस्तक द मुंडाज में सरदारी आंदोलन का उल्लेख किया है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, एल सी राय ने। निम्न में से क्या सरदारी आंदोलन का उद्देश्य नहीं था? तो सरदारी आंदोलन का उद्देश्य नहीं था आपका ऑप्शन ए, जाति प्रथा की समाप्ति। खरवार आंदोलन को पढ़ेंगे। खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? खरवार आंदोलन का नेतृत्व किया था आपका ऑप्शन बी, भागीरथ मांझी ने। निम्न में से किस आंदोलन में मदिरा का विरोध हुआ था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, खरवार आंदोलन। चलिए, खरवार आंदोलन का दूसरा नाम क्या था? तो खरवार आंदोलन का दूसरा नाम पूछ रहा है आपको, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, संथाल। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। खरवार आंदोलन से उदासीन लोगों को क्या कहा गया, क्या कहा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाबजिया। तो दोस्तों आज मैंने आपको सौ से भी ऊपर प्रश्न करवाए हैं, आगे भी मैं आपको लगभग एक सौ बीस प्रश्न कराऊंगा। कल ये वीडियो फिर मिलेगा आपको। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।